Hello friends, welcome to my channel Indian Youtuber Reena. आज हम छोटा सा बैग बनाएँगे। उसके लिए मैंने ये क्विल्टेड पीस लिया है। नीचे मैंने अस्तर लगाई है, बीच में फोम और ऊपर ये मेन फैब्रिक है। इस पर मैंने लाइंस बना ली हैं। इसकी चौड़ाई है साढ़े ग्यारह इंच और लंबाई है इसकी तेईस इंच। एक क्विल्टेड पीस ले लेना है इस तरह से। अब हम इस पर दो बेल्ट लगाएँगे। उसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। चौड़ाई है ढाई इंच, लंबाई है चौदह इंच। दो पीस है इसी तरह से क्योंकि दो बेल्ट बनेंगी। और एक फोम का पीस लेना है लंबाई में इस तरह से। जितनी चौड़ाई आपको बेल्ट की चाहिए उतना ले लीजिए और बीच में कपड़े के रखते हुए दोनों साइड से फोल्ड करके इस पर सिलाई लगाकर बेल्ट बना लेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिल जाए। ये मैंने बीच में सिलाई लगा ली है, इसके साइड्स में भी सिलाई लगा लेंगे दोनों साइड में, जिससे बेल्ट बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी। ये देखिए, एक बेल्ट हमारी बन चुकी है, इसी तरह से हम दूसरी बेल्ट भी बना लेंगे। ये दोनों बेल्ट मैंने बना ली हैं। अब हमने जो पीस तैयार किया हुआ है वो लेंगे, उसे लंबाई में बीच में से फोल्ड करना है और सेंटर में निशान लगा लेना है। सेंटर से दोनों साइड में दो दो इंच पर हम निशान लगा लेंगे, जहाँ हम अपनी बेल्ट को लगाएँगे। अब दूसरी साइड भी हमें बेल्ट लगानी है तो उसे भी बीच में से फोल्ड करके इस तरह से सेंटर में निशान लगा के और दोनों साइड में दो दो इंच पर निशान लगा लेना है। अब देखिए इस तरह से जो हमने दो दो इंच के निशान लगाए हैं वहाँ अपनी बेल्ट को रखना है और इसे स्टिच करना है। ये एक बेल्ट हमारी लग चुकी है। अब दूसरी साइड भी इसी तरह से ही हमने बेल्ट को लगाना है। ये दूसरी बेल्ट भी मैंने लगा ली है। अब हम एक स्ट्रिप लेंगे। इसकी चौड़ाई मैंने ली है डेढ़ और लंबाई हम ले लेंगे जितना हमने ये क्विल्टेड पीस लिया हुआ है इसकी है, इतनी ही इसकी पीस की लंबाई ले लेंगे। अब हमने इस क्विल्टेड पीस को उल्टा रखना है और इस स्ट्रिप को इसके ऊपर रखकर इस तरह से थोड़ा थोड़ा सिलाई में देकर स्टिच कर लेना है। और अब हम इसे सीधा कर लेंगे और डबल फोल्ड करेंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे। ये हमारी पाइपिंग बन जाएगी।
एक एक सिलाई मैं लगा रही हूँ इस बेल्ट को ऊपर की साइड करते हुए, ताकि हमारी बेल्ट ऊपर की साइड ही रहे। ये देखिए इस तरह से हो गई। अब दूसरी साइड भी हम इसी तरह से ही स्ट्रिप को लगा लेंगे। दोनों साइड मैंने लगा लिया है, इस पर मैंने लेस भी लगाई है। आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इस क्विल्टेड पीस को उल्टा करके इस तरह से फोल्ड करके रख लेंगे और जो बंद वाली साइड है वहाँ से ऊपर की साइड हम दो इंच पर निशान लगाएँगे और यहाँ से ढाई इंच पर निशान लगाएँगे, क्योंकि साइड से हमारा थोड़ा थोड़ा सिलाई में जाएगा, ये दो बाय दो ही हो जाएगा हमारा। इसे अब निशान पर कट कर लेंगे और जो दूसरी साइड है बंद वाली साइड ही, वहाँ पर इसी पीस को रखकर इसी तरह से ही कट कर लेंगे। ये देखिए हमने इसे कट कर लिया है। अब पहले हम जिप को लगाएँगे। जिप हम जितनी हमारी इसकी लंबाई है उतनी ही ले लेंगे। ये मेरी थोड़ी एक्स्ट्रा है, मैं इसे बाद में कट करूँगी क्योंकि मैंने ये पुराने बैग से उतारी हुई है, इसलिए इस जिप को हमने इस तरह से सीधा रखना है नीचे की साइड और इसे स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हमारी जिप लगी है और अब हम इस पर एक प्रेस स्टिच भी लगा लेंगे। ये हमने लगा ली। अब हम इसे जिप को खोल लेंगे और जो दूसरी साइड है हमारी वहाँ भी इसी तरह से नीचे की साइड जिप को रखते हुए स्टिच कर लेंगे। इस पर भी हम एक एक सिलाई और लगा लेंगे। अब जो एक्स्ट्रा जिप है मैं उसे कट कर दूँगी। इसमें हम रनर डालेंगे। एक साइड से मैंने डाल लिया है, इसे मैं निकाल लूँगी क्योंकि दूसरी साइड से जिप हमारी खुली हुई है। हमें दोनों साइड से जिप बंद चाहिए जिससे अच्छे से बैग स्टिच होगा। ये दूसरी साइड से अब मैंने रनर को डाला है, अब दोनों साइड से हमारी जिप बंद हो गई है। अब इस बैग को उल्टा रख लेंगे और जिप को ऊपर की साइड करेंगे और इस तरह से साइड में सिलाई लगा लेंगे। एक साइड हमने सिलाई लगा ली, दूसरी साइड भी इसी तरह से जिप को बिल्कुल सेंटर में करते हुए यहाँ भी सिलाई लगा लेंगे।
ये देखिए हमारी दोनों साइड सिलाई लग चुकी है। अब नीचे से दोनों कॉर्नर्स को पकड़ते हुए यहाँ भी इस तरह से सिलाई लगाएँगे। एक साइड हमारी लग चुकी है, दूसरी साइड भी इसी तरह से ही हमने कॉर्नर्स को पकड़कर सिलाई लगानी है। दोनों साइड हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इसे बैग को सीधा कर लेंगे और ये हमारा बैग बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। कॉर्नर्स को नीचे से अच्छे से बाहर की साइड निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा ये बैग बना है। आगे की साइड इस तरह से हमारी लेस आई हुई है। ये देखिए ऐसे है ये हमारा बैग। यहाँ हमारी जिप हो गई। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें।